नमस्कार। हेयर ट्रांसप्लांट के बाद बालों की ग्रोथ कब प्रारंभ होती है? ये एक बहुत ही दिल से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, क्योंकि हेयर ट्रांसप्लांट एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें आप ऑर्डर प्लेस कर देते हैं किसी प्रोडक्ट का, आपका पेमेंट हो जाता है, लेकिन डिलीवरी के लिए आप इंतजार करते हैं। और आज के वातावरण में संशय है, अविश्वास है, धोखाधड़ी है, और ऐसे वातावरण में जिस व्यक्ति का हेयर ट्रांसप्लांट होता है वो उसके मित्र, उसके रिश्तेदार इस बात का इंतजार करते हैं कि उनकी दिल की ख्वाहिश, उनके सिर पर वो सुंदर बाल, लहलाते बाल कब आएंगे। तो दोस्तों, मैं आपको एक इसकी पूरी सीक्वेंस बताता हूं कि हेयर ट्रांसप्लांट के बाद में क्या होता है। जिस रोज हेयर ट्रांसप्लांट होता है उसको हम डे वन बोलेंगे, है ना। मान लो एक तारीख को आपका हेयर ट्रांसप्लांट हुआ, डे वन पे हेयर ट्रांसप्लांट होता है। फिर टेंथ डे पर हम बीटाडिन स्क्रब को हेड वॉश के लिए आपको एडवाइस करते हैं, आप हेड वॉश करते हैं और चार पाँच दिन तक बीटाडिन स्क्रब से हेड वॉश होता है। इसके बाद में स्कैब्स दिखते हैं। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि डे वन पे हेयर ट्रांसप्लांट का लुक अलग है और डे टेंथ पर हेड वॉश के बाद में बहुत सारे आपको स्कैब दिखाई दे रहे हैं। स्कैब मीन्स खुरूट जिसे अपन बोलते हैं, जैसे अपने को चोट लग जाती है और वहां पर जो खुरूट बनता है ऐसे क्लॉट टाइप का बनता है, ब्राउन कलर का। फिर दस दिन बाद से प्रक्रिया प्रारंभ होती है वो स्कैब्स का निकलना, फिर वो स्कैब्स निकलते हैं और पंद्रह सोलह दिन आपको बहुत अच्छा लगता है लगता है छोटे छोटे बाल बड़े सुंदर लगते हैं, आपके मन को लुभाते हैं और अच्छा लगता है। अक्सर ऐसी स्थिति में मैं उनको बोलता हूं कि इन बालों से दिल मत लगाना, क्योंकि कहां एक भी बाल नहीं था और कहां वो छोटे छोटे खुरूट आ गए तो आपके मन को बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन ये बाल जाते हैं, इसलिए मैं बोलता हूं इनको से दिल मत लगाना, ये धोखा देंगे, फिर वो बाल चले जाएंगे। अब ये बाल पंद्रह दिन से एक महीने तक में जाते हैं, कोई जाता है कोई नहीं जाता है, कुछ लेट जाते हैं कुछ जल्दी जाते हैं। इस प्रक्रिया में आपको नहीं पड़ना है कि ये क्यों नहीं गया, ये गया तो जल्दी क्यों गया। और एक से डेढ़ महीने में आप जैसे थे वैसे हो जाते हैं। ये बड़ा एक चिंता का विषय आता है। आप सोचते हैं कि बाल लगाए थे, उगे भी और चले गए, और आपके मन को ठेस पहुंचती है। लेकिन हर हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन इस प्रक्रिया के बारे में आपको अवगत कराता है कि ये बाल जाएंगे। अब प्रक्रिया शुरू होती है इंतजार की।
आप हर दिन इंतजार करते हैं, हर दिन आपके मित्र बोलते हैं सिर झुकाना तो, हर दिन आपकी प्यारी सिस्टर आपको बोलती है भैया देख देखूं तो बाल आए क्या, और वो आप पे व्यंगात्मक मुस्कान छोड़ती कि तेरे बाल नहीं आएंगे, और आपका दिल पे एक ठेस पहुंचती कि यार कहीं मेरी हंसी ना उड़ जाए। आपको डरने की जरूरत नहीं है, वो बाल आएंगे और अवश्य आएंगे। कब आना प्रारंभ होते हैं? हेयर ट्रांसप्लांट के दिन से 3 से 4 महीने बाद, आप 4 महीना पकड़िए, 4 महीने बाद उन जड़ों से जिन जड़ों को लगाया गया है, रोपित किया गया है, ट्रांसप्लांट किया गया है, उसमें से धीरे से नन्हे से बाल निकलना शुरू होते हैं। कई बार 3 महीने पे बिल्कुल खाली हो जाता है, हम बोलते हैं उजड़ा चमन हो गया, सपाट, दिल को बहुत चोट पहुंचती है। और 3 महीने पे मेरा एक बहुत ही फिक्स डायलॉग है जो मैं सबको बोलता हूं कि धैर्य का बांध टूट जाता है। लोग आपको रियलाइज करा देते हैं कि आप तो बन गए, आपके बाल नहीं आते, और आपके मित्र भी आपकी थोड़ी बहुत मजाक उड़ाते हैं, लेकिन आपको डरने की जरूरत नहीं है। आपने एक बहुत बड़ा काम किया जो वो लोग नहीं कर सके। हेयर ट्रांसप्लांट हर कोई व्यक्ति नहीं करा पाता है। आप हैं जिन्होंने अपनी दिल की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए पैसे खर्च के, कष्ट सहा, तो बाल आएंगे। और वो 4 महीने पे बाल आना शुरू होते हैं, आपको अच्छा लगता है। शुरू में वो पतले पतले बाल आते हैं, आप फोटोग्राफ में देख रहे हैं। फिर 5वें महीने पे ऑलमोस्ट बाल आ जाते हैं, लेकिन पतले पतले बारीक बारीक रहते हैं। आपको मन में फिर एक संशय आता है कि यार ये तो बाल बड़े दूर दूर आ रहे हैं, यहाँ खाली लग रहा है, यहाँ भरा हुआ लग रहा है। उसमें भी आप चिंता ना करें। जो ही छठा महीना आप क्रॉस करते, अक्सर बालों का घनापन बढ़ने लगता है, आपके मन में विश्वास जगने लगता है और आपको अच्छा लगने लगता है। फिर आप अपने मित्रों को कॉन्फिडेंटली देख सकते हैं, मिल सकते हैं। लेकिन दोस्तों फिर थोड़ा सा इंतजार करिए, 8 से 12 महीने का एक पीरियड ऐसा होता है जिसमें हमको ऑलमोस्ट फाइनल रिजल्ट मिलते हैं। बाल लंबे होते हैं, बाल मोटे होते हैं और बाल एरिया को कवर करने लगते हैं। एक मैं महत्वपूर्ण सत्य बता दूं, हेयर ट्रांसप्लांट में जितने संख्या में ट्रांसप्लांट से पूर्व आपके इस एरिया में बाल थे उतने बाल नहीं लगते हैं। तो बाल की डेंसिटी या बाल का लुक तब आता है जब वो बाल लंबा होके बाकी एरिया को भी कवर करता है। अतः नटशेल में मैं आपको कहूं, यदि आपके हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन ने अच्छा काम किया है, जैसे रिजुनेट हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर पर सारे एथिकल प्रिंसिपल फॉलो होते हैं, ग्राफ्ट होल्डिंग सॉल्यूशन प्लाज्मा को काम में लिया जाता है, no touch to root technique काम में लिया जाता है, ट्रांसक्शन रेट यहाँ पर बहुत कम है। इस सब के कारण रिजल्ट बहुत अच्छे आते हैं, समय से पहले आते हैं। तो आपके बाल सारे उगेंगे, जितने लगाए गए हैं वो बाल उगेंगे और उनका परिणाम आपको चार महीने में निकलना शुरू होंगे, छः महीने में अच्छा लगने लगेगा और एक साल में पूरा रिजल्ट आता है। अतः आपने मन में संशय मत रखिए, ट्रांसप्लांट सर्जन को सही सेलेक्ट करिए, उसके इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कीजिएगा, आपके बेहतर परिणाम आएंगे ही आएंगे। इससे संबंधित आप कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। अब मेरे इसके ऊपर स्क्रीन के ऊपर हमारा नंबर भी आ रहा है, ईमेल एड्रेस भी आ रहा है। धन्यवाद। Thank you, thank you very much.
Rejuvenate hair transplant centre पर सभी प्रकार की टेक्निक का उपयोग किया जाता है, एडवांस मशीनें हैं, सारे एथिकल प्रिंसिपल फॉलो किए जाते हैं, सारी इमरजेंसी के इक्विपमेंट्स हैं। प्रायः किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन हमारा सेंटर, हमारा स्टाफ और डॉक्टर्स की टीम किसी भी प्रकार की कॉम्प्लिकेशन या परेशानी के लिए तैयार रहती है। आपको और जानकारी चाहिए तो आप ये जो नंबर दिए गए हैं उस पर कॉल कर सकते हैं या आप हमें ईमेल लिख सकते हैं। Thank you, thank you very much.